आज मैं बात करूँगा समुद्र की और रिवर की रिवर समुद्र के अंदर जाता है नदियां जाती है और उसके बीच समा जाती है वैसे ही समुद्र कभी नदियों में नहीं आता वापिस उसी तरह भगवान अपने बंदों से कभी नराज नहीं हो सकता नराज हम लोगी रहते हैं भगवान से मगर चरासा समर्ण करें सोचिए समुद्र कभी भी नदियों में वापिस नहीं आया इसी प्रकार परमात्मा अपने प्रानियों को कभी उनसे नराज हो सकता है जब उन्हें वो मारक दिखाना चाता है और कहता है कि तू सत्ता पे चल क्योंकि मनुश्य का जो जीव है बहुत मुश्किल से मिला है पर ये बात वो लोग नहीं चानते तब तू एक दूसरे के साथ क्यों लड़ता है जब तिरको पता नहीं मैंने तिर को मनुश्य इसलिए पैदा किया कि तू अच्छे करम कर जैसे समुद्र नदी में वापस कभी नहीं जाता मैं भी तिर से कभी नाराज नहीं हो सकता मेरे अंदर समाजा और बाकी सब कुछ छोड़ दे These are very important words of any master who has been on the earth They have tried telling us that man is born after taking so many births and he doesn't realize this Surrender to my feet and you will see the jewels I will take you and show you the miracles of the universe आज के लिए इत्ता ही just ponder over it and think what I have said